प्लेशिंग्स, खुश रहें, खुश रहें, गणपति बप्पा मोर या के जैकारे हम लगाने वाले हैं, आने वाले कुछ दिनों में, घर घर गणेजी विराजित होंगे, शेहर में बड़े बड़े गणेजी विराजित होंगे, हम परिवार के साथ जाकर, गणेजी के दर्शन करके आएंगे, उनसे प्रसाद आरती का गान करके आएंगे, मेरा आपसे अनुरोध है, आप सब करिए गणेजी के दर्शन, गणेजी की आरती गाईए, लेकिन एक बात ध्यान रखें, हम जब आरती गाते हैं, उसमें आता है, अंधन कों आग देत कोड काया, और विद्न हंता, तो मेरा कहने का तात्वर इस वीडियो से आपसे यह है, कि क्यो ना, आस तक हम नहीं सुना, कि गणपती जी आकर किसी को आख दे गए, गणपती जी आकर किसी को अच्छी काया दे गए, तो गणपती जी यह संदेश देते हैं, कि आप गणपती बन कर जाओ किसी के जिवन में अन्ध आश्रम में आप मदद कर के आओ अपनी नेत्रदान करें और किसी के जीवन में गड़पती बनें अब अब इस लेगर एक अंधे को मेरे नेत्रदान के द्वारा मेरी आखें लग गई तो अन्धा तो कही न कहीं मुझे आरे जी कष्ट्रों से समाध द्वारा उपेक्षित रहते हैं, उनकी सेवा करके आए, उनको जो भी आवश्रक्ची जन्दी करा है, तो आरती गड़पती की जुका आते हैं, इसको हम मानों सेवा से भी जोड़े, मेरा दीवेदाने आने वाले दस दिनों में, आप जब भी सम आपकई गड़पती जी की आरती को चहीतार्त करें, में निवेदान करूंगा सरगारी करमचारियों से, जो शिकायत निवारन के इंदर रखते हैं, वह भी 10 दिन, इसकायत निवारन के इंदर खोलके रखें, और किसी के जीवन के विद्न हर्ता बनें, जितनी आरतिया हैं, एक संदेश देती है, कि मैं आप में हूँ, आप बनकर जाओ, गड़पती जी आप में हैं, गड़पती की प्रतीमा, बड़े कान, थोड़ा ध्यान से सुनो, छोटी आँख सुष्वता से देखो, बड़ी नाख, जो संदेश देती है, दूर से किसी परिस्तिती का आबास क चोटा मूँ, आप कम बोलो, वही चीजें, जो गड़ेश की प्रतीमा है, हम अपने अंदर डालें, और हम यह संकल प्रें, कि 10 दिनों में हम किसी ना किसी की आख बनकर, किसी ना किसी अंदे की मदद बनकर, उसकी जीवन में, गड़ेश जी का रोल आदा करकर, इस गड़े जीजसें, अल्ला है, इस मानोता को परणाम करते हुए, कि हम इस आरती को मानाव सिवा से जोड़ने का आखान, मैं मेरे डिवाइन एस्टो हीलिंग परिवाद, जो विगत दो वश्यों से कर रहा है, 18 से अधिक शेरों में, और न जाने कितने देशों में, मैं आप से निव झाल